इंगलिस सिखने के लिए हमें grammar ही नहीं, vocabulary भी बहुत अच्छी करनी पड़ेगी इसलिए हम शुरू कर रहे हैं हमारी vocabulary की एक ऐसी series जिसमें हम वो words पढ़ेंगे जो mostly हमें confuse करते रहते हैं इसके साथ-साथ उनके sentences भी कैसे बनते हैं वो पढ़ेंगे और उनकी pronunciation को भी देख लेंगे तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले है, cease इसको बोलेंगे, cease मतलब बंद करना कोई चीज यह भी हम इसको stop कर देते हैं wonders will never cease wonders means surprises surprises कभी भी खतम नहीं होते कभी भी बंद नहीं होते इसी से मिलता जूलता जो शब्द है वो क्या है cease, इसको बोलेंगे cease, मतलब की छीनना कोई चीज हम किसी से छीन लेते हैं या पकड़ लेते हैं cease the day, यानि कि इस दिन को पकड़ लो cease the day, दिन को पकड़ लो every moment is important क्योंकि हर moment हर लंभा बहुत important होता है तो इसलिए क्या कहा गया cease the day, दे को पकड़ लो next जो हमारे पास है addition, addition मतलब बढ़ोतरी, किसी चीज में हम कोई add to कर देते हैं a new baby is the addition in our family this is our addition so क्या मतलब हुआ कि नया बच्चा हमारी family में एक addition है मतलब कि एक नया बच्चा add हो गया ठीके? addition addition means पुस्तक का संस्क्रण I will launch a new edition of my book मैं अपनी बुक का एक नया edition launch करने जा रहा हूं ailment third one is ailment, element ailment मतलब बिमारी okay you should take timely treatment of your ailment तुम्हे अपनी बिमारी का timely treatment ले लेना चाहिए यानि कि बिमारी को बड़ा नहीं करना है उससे पहले ही उसका treatment ले लेना है element तर्थू the first element of success is courage यानि कि success पाने के लिए सबसे पहला element क्या है courage यह मेरी knowledge में है आपका क्या है वो comment box में आप बता सकते हैं next is bellow this is bellow and this is below okay so bellow गरजना या चिलाना जोया गेव a sudden bellow of laughter यानि कि वो इतना तेज से हसी जोया ने एक बहुत तेज हसी दी यानि कि वो बहुत तेज से हसी below नीचे the sun went down below the horizon यानि कि horizon means जहां पे धर्ती और आस्मान मिलते हुए दिखाई देते हैं तो वहां से sun जो है नीचे जाता हुआ दिखा doubtful and dubious this is dubious doubtful doubtful means संदेह पॉर्ण और ये mostly हम जो पुलिस वाले case होते हैं या किसी ऐसे investigation में doubts होते हैं उनके लिए यूज करते हैं या अपने friends या आसपास की चीजों के लिए थोड़े संदिक्द होते हैं dubious होते हैं तो ये word यूज करते हैं I hope कि आपको ये series अच्छी लगेगी और ये words आप अपने sentences में यूज करना सीखेंगे तो आपकी vocab power बहुत अच्छी हो जाएगी तो इसलिए बने रहेगा मदू की पाडशाला के साथ